आप shorttermtrading के लिए कोई भी स्ट्रेटेजी का प्रयोग करो trading session में तो आपको फॉल्स सिग्नल मिलने ही वाला है। और ये फॉल्स सिग्नल मिलता है बोल के जो लोगों का ट्रेड मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट इम्प्रॉपर रहता है वो लोगों को लॉस खिला के stockmarket छोड़ देता है। तो यही सिनेरियो होता है। तो एक्चुअली ये pullback and scaling fundamental use करके अप्लाई करके अगर आप trading session में बैठोगे और इसको ये रूल्स को फॉलो करोगे तो आपको जो जगह पे फॉल्स सिग्नल मिलेगा, कैसे मिलता है, वो सिनेरियो अभी ये video में आप लोग देखने वाले हो, समझने वाले हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोई भी स्ट्रेटेजी का फॉल्स सिग्नल अलग-अलग टाइप का होता है, क्योंकि वो लोग अलग-अलग फंडामेंटल यूज करते हैं, अलग-अलग सोच को वो लोग अप्लाई करते हैं। तो ये फंडामेंटल जो pullback and scaling strategy है, ये फंडामेंटल के हिसाब से अगर आप trading session में बैठोगे तो फॉल्स सिग्नल कैसे होता है, कैसे दिखता है और कैसे visualise करना है, वही चीज अभी हम लोग सीखेंगे। तो यहाँ पे लिखा है कि how to trade and false signals, focus more on R is to R ratio than win rate. तो आर इज टू आर मतलब riskrewardratio. मान लो 10 ट्रेड में आप कितने बार सफल हुए, मतलब प्राइस मूवमेंट आपका निर्धारित दिशा में गया तो उसको ही तो विन रेट बोलता है। तो वो कितना हुआ, मान लो 10 में से 7 बार आप जीते, लेकिन अगर आपका riskrewardratio ठीक नहीं रहेगा तो आप लॉस में भी रन कर सकते हो। तो यहाँ पे riskrewardratio मेंटेन करना shorttermtrading के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप सुन के ऐसे ही हैरान हो जाओगे कि 30% विन रेट लेके कोई कोई trader, shortterm trader बहुत पैसा जनरेट करते हैं, जो कि 70% ट्रेड वो लोगों का लूजिंग ट्रेड होता है। फिर भी तो इसके ऊपर ज्यादा काम करना चाहिए। riskrewardratio कहाँ पे ज्यादा मिल सकता है वो भी समझना, और Price Action को कैसे इजीली visualise किया जा सकता है उसका एक माध्यम है pullback and scaling fundamental. ये फंडामेंटल अगर आप सीखोगे तो आपको ज्ञान थियरी, वो चार्ट पैटर्न, कैंडलस्टिक पैटर्न, ये सब उतना याद रखने का जरूरत नहीं पड़ेगा। यही इसका खास बात है। ये अकेला ही बहुत काफी है कि विदाउट indicators कैसे Price Action का, मान लो अपकमिंग ट्रेंड का स्ट्रेंथ कितना है, फिर कहाँ पे ट्रेंड रिवर्सल का साइन मिलने वाला है, ये फंडामेंटल आपको प्रॉपर दिशा दिखाता है। तो एनीवे, मैं Price Action developer हूँ, shorttermtrading स्पेशलिस्ट और ट्रेडिंग कोच। मेरा नाम pravakar Roy है। तो अभी चार्ट पे जाएंगे तो बहुत अच्छा से मैं जो बात बोला वो समझ में आ जाएगा। और ये फंडामेंटल अगर आप अप्लाई करोगे तो कैसे दिखता है फॉल्स सिग्नल उसका भी एक क्लियर कट आइडिया मिल जाएगा। तो चलो, तो यहाँ पे देखो निफ्टी 50 इंडेक्स का 5 मिनट का चार्ट लिया। तो ओपनिंग कैंडलस्टिक, ये जो 5 मिनट में जो ओपनिंग कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ था ये रेड कलर का था। तो ओपन ये जगह पे ये पोजीशन पे हुआ था, उसके बाद इतना एक मूवमेंट दिया, उसके बाद रिट्रेसमेंट करके ये कैंडलस्टिक बहुत अच्छा से एक स्ट्रक्चर ऑलरेडी बना के दिया है। अभी स्ट्रक्चर को कैसे समझना है वो समझ लो। तो इसका जो ओपनिंग पोर्शन है ये था मतलब इसका हाई और ये लो था पहले कैंडलस्टिक में, और क्लोजिंग यहाँ पे दिया। तो ये जो टोटल कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ, अगर लेटेस्ट ये कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन कैसे हुआ एक्चुअली प्रैक्टिकली, तो क्या समझना है। मान लो इनिशियली एक बड़ा रेड कैंडल फॉर्मेशन हुआ, उसके बाद एक ग्रीन कैंडल प्रोड्यूस हुआ और क्लोजिंग यहाँ पे दिया। तो अभी ध्यान से देखो, ये जो टोटल जो मूवमेंट हुआ था ए लेवल से ए लेवल तक, तो इसका 50% अगर मैं मार्क करूं तो ऐसा लेवल पे 50% होता है ऑलमोस्ट। तो देखो ये ग्रीन कैंडल ऊपर आके क्लोजिंग दिया 50% के ऊपर, तो फिर हम क्या समझेंगे कि ये जो मूवमेंट है ये एक साइडवेज जोन फॉर्मेशन कर रहा है, एक साइडवेज जोन है, बहुत ध्यान से सुनना। तो अभी देखो ये साइडवेज जोन को मैं थोड़ा एक्सटेंड कर देता हूँ। तो देखो ये मैंने साइडवेज जोन ड्रॉ कर दिया, एक्सटेंड कर दिया। तो कुछ टाइम प्राइस यही साइडवेज जोन के अंदर था। अभी ये pull back and scaling fundamental जो बताता है वो है कि प्राइस ये साइडवेज जोन से जब हेवी वॉल्यूम और मोमेंटम के साथ क्रॉस करेगा और वो जोन को टेस्ट करेगा, तब हम लोग बाइंग या सेलिंग करेंगे, मतलब ट्रेडिंग करेंगे। तो देखो यहाँ पे प्राइस हेवी वॉल्यूम और मोमेंटम के साथ ये बिलो लेवल पे क्रॉस किया, ये पोजीशन पे क्लोजिंग भी दिया। अभी देखो उसके बाद ये साइडवेज जोन को टेस्ट कर रहे हैं, लोअर पार्ट को टेस्ट कर रहे हैं, तब हम लोग ट्रेड लेंगे। और जो कैंडलस्टिक ये लोअर पोर्शन को तोड़ा है उसका हाई पे हम लोग स्टॉप लॉस लगाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग स्टॉप लॉस लगाए, तो अपना रिस्क इतना है। और उसके बाद देखो रिवार्ड कितना बड़ा मिला। तो ऐसे अगर आप ट्रेडिंग करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। मतलब कितना riskrewardratio होता है थोड़ा काउंट कर लेते हैं। मान लो वन इस टू फाइव आपको मिला riskrewardratio, तो फिर कितना ज़्यादा फायदा है। देखो यहाँ पे कैसे फॉल्स सिग्नल मिलता है और कैसे ट्रेडिंग करना है, जो बहुत ज़्यादा लोग फंसते हैं, देख लो। अभी जो ये जो बियरिश मूवमेंट चला, तो ये बियरिश मूवमेंट को कैसे सब बियरिश पुश में डिवाइड करेंगे वो देख लो। तो यहाँ पे एक फर्स्ट पुश है, उसका रिट्रेसमेंट इतना तक था, तो एक सेकेंड पुश है, सेकेंड पुश का रिट्रेसमेंट इतना था, तो ये थर्ड पुश मिला। देखो ये जो सेकेंड पुश है, सेकेंड पुश से कितना ज्यादा ये थर्ड पुश कम है, छोटा लेंथ का है, और उसके बाद ही एक बड़ा ग्रीन कैंडल प्रोड्यूस हुआ। तो इसको कैसे समझना है अभी देखो। तो ये जो ग्रीन कैंडल प्रोड्यूस हुआ था और क्लोजिंग ये लेवल पे दिया, तो देखो ये जो टोटल डिस्टेंस का 50% अगर आप मार्क करोगे तो ऑलमोस्ट ऐसा एक लेवल होता है। तो ये 50% लेवल के ऊपर आके सिंगल कैंडलस्टिक यहाँ पे क्लोजिंग दिया ऊपर में, तो फिर हम लोग क्या समझेंगे कि ये एक साइडवेज जोन फॉर्मेशन कर सकता है, क्योंकि ये हम लोग एक एक स्लॉट में डिवाइड कर लिए। तो देखो प्राइस यहाँ पे आया, ये लेवल पे टेस्ट किया और तीन तीन बार प्रयास किया तो देखो फेल हो गया। मतलब ये जो लेवल है ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल था उस टाइम के लिए, क्योंकि ये जब सिंगल ये कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ कि मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि ये लेवल को वो टेस्ट कर सकता है। तो देखो उस टाइम ये लेवल पे टेस्ट किया, लेकिन उससे पहले ये पोजीशन पे एक बहुत अच्छा सा फॉल्स सिग्नल मिला था। ओके, तो इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये समझ लो। अभी ये जो पोजीशन है यहाँ पे हमको pullback and scaling fundamental false signal दिखाया था। तो ये जगह पे मैं कैसे visualise करता कि यहाँ से ये जो लेटेस्ट जो बुलिश पुश है इसका रिट्रेसमेंट इतना ही है, जो कि 50% के ऊपर है ये टोटल बुलिश मूवमेंट का। तो अभी इतना डिस्टेंस हम क्या करेंगे, ये लेवल से अपसाइड मेजर करेंगे, तो ऑलमोस्ट मान लो ऐसे एक लेवल होना चाहिए था। लेकिन देखो प्राइस यहाँ तक पहुंचा, तो ये जो लेटेस्ट जो बुलिश पुश था, ये बुलिश पुश का 50% अगर आप मार्क कर दिया तो देखो ये रेड कैंडल नीचे आके क्लोजिंग दिया, तब क्या समझ लेता कि नहीं भाई ये ट्रेंड रिवर्सल का साइन दे रहा है, मतलब ये डाउन साइड मूवमेंट देने का अभी संभावना है, बायर का स्ट्रेंथ कम हो गया और ये जो बियरिश मूवमेंट है टोटल इसका ऑलमोस्ट 50% लेवल से वो रिट्रेसमेंट करके डाउन साइड मूवमेंट दे रहा है। तो मैं यहाँ पे जरूर सेलिंग साइड पे जाता नीचे, लेकिन देखो उसके बाद ही ये एक पुश दे दिया, ये बुलिश पुश दे दिया। ओके, तो यहाँ पे मुझे फॉल्स सिग्नल मिला था। अभी ये पोजीशन पे फोकस करो, अभी ये जो बुलिश पुश चला उसके बाद ये पोजीशन पे भी फॉल्स सिग्नल मिला था। कैसे, देखो ये जो लेटेस्ट जो बुलिश पुश है इसका रिट्रेसमेंट इतना है, तो इतना डिस्टेंस हमको ये लेवल से मेजर करना है ऊपर, तो मान लो ऐसा एक लेवल होता, क्योंकि ये रिट्रेसमेंट ये 50% लेवल का ऊपर से ही हो रहा है, तो फिर लेकिन देखो प्राइस मैक्सिमम ये लेवल तक आया, तो ये जो लेटेस्ट जो बुलिश पुश है इसका 50% मार्क करूँ तो देखो ये रेड कैंडल 50% के नीचे आके क्लोजिंग दिया। तब क्या समझना है, नहीं भाई ये जो बुलिश मूवमेंट चल रहा था ये ट्रेंड रिवर्सल होके अभी डाउन साइड मूवमेंट देने वाला है।
लेकिन देखो फिर एक बुलिश मूवमेंट दिया, आपका निर्धारित दिशा में नहीं चला तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिंदास लॉस हो जाएगा। ये पोजीशन पे मैंने फंसा था, ये पोजीशन पे मैंने फंसा था क्योंकि मेरे हिसाब से ये ट्रेंड रिवर्सल का स्ट्रॉन्ग साइन होने वाला था। अगर ये डाउनसाइड मूवमेंट देता तो पॉसिबिलिटी हाई कि ये बहुत जोर से एक झटका देता, तो मुझे बहुत अच्छा सा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो वाला ट्रेड मिल जाता, लेकिन ये अपसाइड मूवमेंट दे दिया। ओके, तो ऐसे ही फॉल्स सिग्नल आपको आएगा, लेकिन प्रॉपरली ट्रेड मैनेजमेंट करना है, मनी मैनेजमेंट करना है। और आप अगर लॉस से डरते हो तो फिर एक सबसे बेस्ट सॉल्यूशन यही है कि आप सीरीज ऑफ ट्रेड पकड़ के जजमेंट करो कि टोटल कितना ट्रेड लिया और उसमें से कितना विन रेट है और कितना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिला आपको, कितना लॉस हुआ, कितना प्रॉफिट हुआ, बस। लेकिन रूल्स पे अटक के रहना, क्योंकि जहां जहां पे पॉसिबिलिटी हाई है कि आपका निर्धारित दिशा में जा सकता है तब आपको ट्रेड लेना है। और जो एक्सट्रीम लेवल का जो प्रो प्लेयर्स है वो लोग बहुत कम ट्रेड लेता है, लेकिन जहां जहां पे ट्रेड लेता है वहां वहां पे पॉसिबिलिटी हाई रहता है तब ट्रेड लेता है। तो ओवर Trading मत करो, उसमें ज्यादा फंसोगे, लेकिन चुन चुन के Trading करना सीखो। ओके, तो ये चैनल पे Price Action को कैसे इंडिकेटर के सहारे बिना visualise करना है वो मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझाया, तो वो देखो तो आपको कोई इंडिकेटर यूज करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। Price Action को visualise करना सीखो और ये pullback and scaling fundamental इसको पहचानो अगर आप अच्छा प्रो लेवल का प्लेयर्स बनना चाहते हो तो। तो चलो, हरे कृष्णा।